हेलो एवरीबॉडी, इस चैनल में आप सभी को हार्दिक स्वागत है एक नए प्रोडक्ट रिव्यू के साथ। मैं चिंचांग, नमस्ते, सलाम अलैकुम। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के नए प्रोडक्ट रिव्यू। तो इस वीडियो में मैं आपके सामने एक नया प्रोडक्ट, देखिए ये इंडक्शन है। इंडक्शन का कौन सा कंपनी है? मॉर्फी रिचर्ड। आप तो सब लोग जानते ही हैं, जो जो लोग शॉपिंग मॉल में जाते हैं, ऑनलाइन में सर्च करते हैं, वो मॉर्फी रिचर्ड के नाम सबको पता है। तो मैं आज ये मॉर्फी रिचर्ड का जो इंडक्शन है, यूज़ किया हुआ इंडक्शन है, मैंने ये इंडक्शन मैंने यूज़ किया हुआ हो। और मैंने चैनल में आ, पहले प्रेस्टीज का, उषा का मैंने यह कुछ रिव्यू दे चुका हूँ। बहुत सारे लोग ने व्यू किया, बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया। आपके पास कोई भी कमेंट हो तो कमेंट बॉक्स तो कमेंट कीजिए इसके बारे में। तो मैं ये कोई नया प्रोडक्ट नहीं है, यूज़ किया हुआ प्रोडक्ट है। मेरे चैनल में जितना भी सारे प्रोडक्ट होता है सब मैं यूज़ करता हूँ। यूज़ करने के बाद हो, क्या ख़राबी है, क्या अच्छा ही है, ये अच्छा है कि नहीं है, वो मैं शेयर करता हूँ थ्रू दिस वीडियो. तो आपको अगर आ, कोई कोई लोग को अगर ख़रीदना है तो ये वीडियो देख ले, शुरू से लेकर एंड तक ये देख ले, तो आपको पता चल जाएगा ये आपके लिए अच्छा है कि नहीं, इसको कैसे ऑपरेट करना है, कैसे कुछ भी इसके सारे जितना भी डिटेल्स है मैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो पहले मैं इसका जो आ, कैसे देखने में है, इसका जो फीचर है मैं आपको बताऊंगा, उसके बाद मैं आपको शेयर करूंगा। क्योंकि मैंने ये 2016 में मैंने ये परचेस किया, किया था, आ, नो सॉरी 2018 में मैंने ये परचेस किया हुआ, 2018, 19, कुड़ी, 21, 22, अभी 2022 चल रहा है। आ, आ, तो इतना साल इसमें क्या प्रॉब्लम आया था, क्या प्रॉब्लम नहीं आया था, कैसे ये सर्विस दिया मुझे, ये सारे मैं आपको बताऊंगा। ये सब कुछ बहुत ही इम्पोर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि ये ये ना ही कोई अनबॉक्सिंग है। अनबॉक्सिंग जो करता है तो क्या करता है, अनबॉक्सिंग में क्या करता है, खोलता है, दिखाता है, इसका कोई एक्सपीरियंस नहीं बताता। कोई ये कोई अनबॉक्सिंग चीज़ नहीं है, यूज़ किया हुआ चीज़ है, जो एक्सपीरियंस है वही आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है। तो मैं पहले स्टार्ट करता हूँ ये देखने में कैसा है, क्या क्या नाम है। तो देखिए ये इससे देखिए चीप एक्सप्रेस है 4001, ये अभी मार्केट में मिलेगा कि नहीं मुझे नहीं पता। देखिए इसमें वार्निंग लिखा है, the plate is not after the plate is hot after cooking, please don't touch with your hand. इसमें टच मत कीजिए। देखिए इस बहुत सारा इंडक्शन है, इतना हाईलाइट करके ऐसा नहीं देता। और ये ये एक पहले इंडक्शन है, इसमें बहुत सारा हाईलाइट करके करके देखिए ये फ्लेम का प्रिंटेड किया हुआ है। और बहुत सारा ज़्यादातर इंडक्शन में क्या होता है, ये एक सर्कल होता है, सर्कल होता है, लाइन की तरह सर्कल होता है। तो कुछ समय बाद वो क्या होता है, वो मिट जाता है। ये जो जो रस्ट पड़ता है, रस्ट के नीचे पड़ जाता है, वो देखने के लायक नहीं होता। तो ये चीप एक्सप्रेस है। और पीछे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये एकदम पुराना है, आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए मॉर्फी रिचर्ड है, इंडक्शन कुकर है, cheap express four zero zero one eight two zero zero one seven इसका मॉडल नंबर है। रेटिंग है fourteen hundred watt, twenty thirty volt to twenty three volt लगेगा। फोर्टीन हंड्रेड वाट है और वाट का भी कम है, लेकिन ये बहुत ही ज़बरदस्त है, किसी से भी कम नहीं है। आ, और उषा का जो है, उषा का जो मेरा मेरा आ, मेरे घर में उषा भी है इंडक्शन, वो सिक्सटीन हंड्रेड वाट का है और ये फोर्टीन हंड्रेड वाट का है, बहुत ही ज़बरदस्त है। फाइव हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ चलेगा। सीरियल नंबर सी ये सीरियल नंबर आपको नहीं लगेगा। Marketed and service in India by Bajaj electrical limited, ये बजाज का बजाज के अंडर अंडर में है। देखिए इसमें लिखा हुआ है मॉर्फी रिचर्ड और मेड इन इंडिया। ये जितना ही सारा अपना अंदर में जो जितना भी सारा चीज़ है ये सब मेड इन इंडिया है। और ये फ़ैन लगा हुआ है, मैं आपको ये कुछ करके भी मैं आपको दिखाऊंगा कैसे ऑपरेट करता है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो ये पूरा मैंने इसका डिटेल्स बता दी। देखिए साइड में देखिए ये बहुत ही पुराना है, इसमें इसलिए ये ऐसे दिखा हुआ है। और जब आप यूज़ करेंगे तो थोड़ा सा थोड़ा सा वाइट कलर ये आ जाएगा, पाउडर की तरह ये वाइट कलर थोड़ा सा आ जाएगा। इसमें अंदर में कोई जो कॉयल है, जितना भी बोर्ड है, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। देखिए कॉयल फाइल सब की तरह सब कुछ अच्छा है, ये रेगुलर यूज़ करने के लिए है। और आप मैं जो किचन में जो हाउस में हाउस होल्ड में, ये हाउस होल्ड पर्पस के लिए है, नॉट फॉर प्रोफेशनल पर्पस। आप, आपको अगर ये चाय का दुकान है उसमें भी आप रख सकते हैं। चाय का दुकान के लिए ये सबसे अच्छा है, सबसे अच्छा है, क्योंकि ये थोड़ा सा अगर डस्ट भी आ जाए ना, ये खोल कर आपको क्लीन करना सबसे इजी तरीका है। क्योंकि ये क्लीन करने के लिए ये देखिए, ये एक, दो, तीन, ये चार, ये चीज़ आपको खोलना पड़ेगा। खोल करके आपके अंदर में आप क्लीन कर सकते हैं। ये बहुत ही इजी है। मैंने अपने चैनल में ये कैसे क्लीन करते हैं वो भी मैंने आपको दिखाया है। तो आप चाहे तो मेरे चैनल से ये कैसे क्लीन करें, जैसे कि Usha induction कैसे क्लीन करता है, मैंने आपको मैंने चैनल में दे कर रखा है। आप अगर चाहे तो if you want to watch just search on my channel to how to clean the induction cooktop. तो इसमें बहुत सारा ये था और मैं अभी आपको बताऊंगा इसका मेरा जो एक्सपीरियंस है। देखिए इतना साल मैंने यूज़ किया, आ, मैंने आ, अठारह में परचेस किया, अठारह उन्नीस, अठारह उन्नीस, एक साल और डेढ़ साल मैंने ये बहुत ही रफ़ यूज़ किया, बहुत ही रेगुलर यूज़ किया। रफ़ यूज़ मतलब धूम से यूज़ किया, रेगुलर यूज़ किया। यूज़ करने के बाद सबसे प्रॉब्लम क्या हुआ, ये जो बटन है, ये जो बटन है ये आ, ये देखिए इसका जो साउंड टक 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 करके कर रहा है, ये कोई टच बटन नहीं है जैसे कि प्रेस्टीज जो जो महंगा वाला जो इंडक्शन है वो टच बटन है, ये टच बटन नहीं है, ये बटन ये बटन है। ये देखिए टक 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 कर रहा है। इसमें सबसे सब में कोई प्रॉब्लम आता है ऑन ऑफ में, क्योंकि ऑन ऑफ मैं ज़्यादा करता हूँ। और ये अप और डाउन, डाउन में कुछ प्रॉब्लम नहीं हुआ क्योंकि डाउन बटन में इसको प्रॉब्लम नहीं हुआ। डाउन बटन बहुत कम यूज़ करता हूँ, सबसे यूज़ करता हूँ ये पावर ऑन ऑफ और ये अप, क्योंकि ये जो नॉर्मल जो डिफ़ॉल्ट वाट है ये मुझे लग अभी तो ये थोड़ा सा कुछ चेंज हो गया है। ये 1800 वाट में आता है, वन सॉरी 1800 नहीं, one eight zero, one hundred eighty watt में ये डिफ़ॉल्ट वाट आता है। और इसमें कम वाट में ये बहुत ज़बरदस्त पावर देता है। और इसमें 6 किलोग्राम आप मैक्सिमम लोड आप चला सकते हैं, 6 किलोग्राम, इससे ज़्यादा आप कराएंगे तो ये टूट भी सकता है। तो इसका 6 kilogram, but don't use not more than the six kilogram, you must use them less than six kilogram. तो 6 किलोग्राम इसका रिकमेंडेड है, सबके लिए 6 किलोग्राम ही रिकमेंडेड है। तो 6 किलो जब मैं बहुत कुछ किया किया के बाद ये पैनल ख़राब हो गया। तो मैंने किया क्या, ये जो अंदर में पैनल है, पैनल मैंने ये चेंज करके लाया। अभी कुछ दिन पहले मैं चेंज करके लाया। अभी इतना साल तक ये पड़ा हुआ था, पैकेट में पड़ा हुआ था। तो ये साढ़े तीन सौ लिया, चार सौ मांगा था, साढ़े तीन सौ लिया। मैंने कोई सर्विस सेंटर में नहीं गया, लोकल जो दुकान है दुकान से मैंने चीज़ करके लिया। और इसमें अंदर में जो पैनल है वो इंडियन पैनल है, कोई चाइनी चाइनीज़ पैनल इसमें नहीं लगेगा क्योंकि ये इंडियन कंपनी है। तो इंडियन कंपनी के लिए इंडियन ये जो ये जो बटन है, ये जो बटन है इसके एक पैनल होता है, एक बोर्ड होता है, एक बोर्ड होता है। वो बोर्ड में बहुत सारा बटन रहता है। वो, वो आप अगर चाहे तो सेपरेटली उसका जो बटन है, ये जो बटन है, जो ये बटन मुझे नहीं चाहिए, ये सारे बटन मुझे नहीं चाहिए, ये सब स्पेशल के लिए है, आप इधर से कंट्रोल कर पाएंगे। ये सब जो नहीं जानता उसके लिए ये है, जिसको टेम्परेचर के बारे में पता है, इस टेम्परेचर में यह होगा, ये टेम्परेचर में यह होगा, ये करते करते आपको हैबिट हो जाएगा। तो आपको क्या करना पड़ेगा, इससे बटन लेकर आपको ये बटन लेकर इससे बटन उतार कर इसमें लगा दीजिए तो बहुत ही अच्छा होगा। क्योंकि मैं इसको पीछे समय नहीं दे पाया, मैं थोड़ा सा ढूंढ लेता तो मैं मुझे पता चलता, पता चलता। तो क्या क्या कोई इतना झमेला मैं मैंने नहीं किया, जस्ट इसमें पैनल मैंने चेंज कर दिया। सबसे आसान तरीका है, इसमें थोड़ा सा बटन उतार लो और इसमें लगा लो। इसे सबसे पचास रुपये में हो जाता। ये साढ़े तीन सौ रुपये लिया। अगर मैं कर पाता तो मैं ही कर देता, मेरा पास कोई टूल्स वूल्स नहीं है, ताताल वाताल ये सब कुछ नहीं है, इसलिए मैंने नहीं किया। तो ये सबसे प्रॉब्लम है, कुछ इसमें ही नहीं है, सारे जो बटन वाला जो इंडक्शन है उसमें एक ही प्रॉब्लम होता है। और मेरा साथ जो प्रेस्टीज इंडक्शन है उसमें अभी तक प्रॉब उसमें बटन वाला बटन से कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि उसका टच पैनल है और उसमें थोड़ा सा केयर करना पड़ता है, ऐसे कुछ गरम गरम कुछ आ जाए तो प्रॉब्लम होगा, और इसमें तो कुछ गरम गरम कुछ लग जाए तो प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि बटन अंदर रहता है, ऊपर में एक रबर का दिया हुआ रहता है। तो ये कैसे चला है मैं आपको दिखा दिखाऊंगा। देखिए ये सारे आपको अगर ये ख़रीदना है तो आप ख़रीद सकते हैं। बहुत ही बहुत ही बहुत ही अच्छा बहुत ही अच्छा ब्रांड है। ब्रांड तो है ये बजाज इलेक्ट्रिक, इसका अंडर में है बजाज इलेक्ट्रिक। और बजाज का कंपनी मैं आपको नहीं बताऊंगा कैसा है। उषा का तो अच्छा है, प्रेस्टीज का भी अच्छा है, मॉर्फी तो बहुत ही उषा जैसे उषा जैसे ज़बरदस्त है, मॉर्फी रिचर्ड भी उतना ही ज़बरदस्त है। सबसे एडवांस फीचर है इसमें वाट बहुत ही कम लगता है, जैसे कि प्रेस्टीज में 2200 वाट लगता है, वो वाट लगता है, और उषा में sixteen hundred one six zero zero watt लगता है, और इसमें one four zero zero watt लगता है। कम वाट में ये सब कुछ कर देगा, सब कुछ कर देगा आपको। तो ये वाट के लिए आपको इतना चिंता मत कीजिए आप। मैं अभी मैं आपको दिखाऊंगा, क्या दिखाऊंगा, ये ऑन करके देखिए, ये प्लग में मैं ऑन करूँगा करके मैं पानी गर्म करके कैसे ऑपरेट करते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। थोड़ा सा ऊपर ले जाता हूँ मैं और मैं प्लग में दे देता हूँ और मैं ऑन करता हूँ। हाँ, थोड़ा सा ये कर लिया। और इसमें आप सब जानते हैं जो स्टील का जो है, स्टील का ये मैं चढ़ाया। अभी मैं आपको ऑपरेट, ये जो जितना भी सारे बटन है कुछ भी आपको नहीं लगा, कुछ भी चीज़ आपको दरकार नहीं है, ज़रूरत नहीं है आपको। ये पावर अप एंड डाउन काफ़ी ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, सबसे ज़्यादा ज़रूरत है ये तीनों चीज़। और आपको अगर टाइमर आप लगाएंगे तो इसका ज़रूरत लगेगा ये टाइमर, और इस चीज़ का कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो ऑन करने के लिए पहले ऑन किया, ये ऑन हो चुका है। देखिए कुछ इंडिकेटर चल रहा है, दो तीन ज़ीरो, दो तीन दो, दो सौ अट्ठाईस, दो सौ इकतीस, दो सौ बत्तीस, दो सौ चौंतीस, दो सौ बत्तीस, दो सौ इकतीस कुछ चल रहा है, ऐसा कुछ चल रहा है। ये क्या है मुझे नहीं, मुझे भी नहीं पता, तो मैं ये ऑन कर देता हूँ।
देखिए ये चल रहा है, इतना दिनों के बाद भी ये चल रहा है, इसके अंदर कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। तो आपको देखिए ये डिफ़ॉल्ट आगे आ गया है 160, एक्चुअली आपको लगेगा 180। डीप फ्राई करने के लिए आपको 180 ए वाट में चल रहा है। देखिए वाट में आ, ये देखिए इससे 160, देखिए ना ये वाट, हाँ 160 है, ये ऊपर में ये डिग्री है, 160 सेंटीग्रेड है, ये वाट में नहीं 160 सेंटीग्रेड में है। देखिए इसमें आप अगर डाउन में जाएंगे तो 120 होगा, उसके अंदर 180 होगा, ये ये 180 से ये लास्ट है 180। ये क्या होगा, ये कंटिन्यू नहीं चलेगा, थोड़ा सा टेम्परेचर देगा बंद हो जाएगा, टेम्परेचर देगा बंद हो जाएगा, ऐसा ऐसे क्या करके करेगा। आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ये 120 ये भी डिसकंटिन्यू होगा, थोड़ा सा देगा कम होगा, देगा कम होगा, देगा कम होगा, देम होगा, ऐसे करके होगा। आप अगर देखिए सोलह सौ sixty one, one eighty, two hundred, ये कंटिन्यू चलेगा। देखिए वन एट्टी कंटिन्यू, दो हंड्रेड, देखिए दो हंड्रेड, देखिए ज़्यादा जल्दी हो रहा है। देखिए इसके सबसे हाई टेम्परेचर है टू फोर ज़ीरो सेंटीग्रेड, दो सौ चालीस सेंटीग्रेड है। इसमें सब कुछ हो जाएगा। मैं इसको इतना टेम्परेचर नहीं लगेगा, मैं इसको डाउन कर देता हूँ। देखिए 160 इसका ये सबसे इम्पोर्टेंट है। देखिए ये पानी बॉयल हो रहा है। तो अभी मैं जब इसको मैं ऑफ़ करूँगा, ये बहुत ही बहुत ही इजी है, on off and up and down, यही आपको करना है बस। आपको अगर मिल्क करना है तो आप क्या कीजिए, इसको 120 और 180 सेंटीग्रेड में आप अगर लाएंगे तो मिल्क बहुत ही अच्छा रहेगा। मिल्क जो अंदर बर्न हो जाता है वो नहीं होगा। सो सबसे जो जितना भी लोग काम करता है सबका यही प्रॉब्लम होता है, जो मिल्क बॉयल करता है वो मिल्क बॉयल इस कंटेनर में करता है, इसलिए क्या होता है, मैं इसको बंद कर देता हूँ। बंद करना है आपको ऐसे, और बंद करने के समय जितना देर तक ये फैन चलेगा उतना देर तक आपको ये चलाना पड़ेगा। देखिए मैंने ऑफ कर दिया है, ये ब्लिंक हो रहा है, टिक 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 करके, देखिए ब्लिंकिंग हो रहा है। ये ऑफ आपको जो मेन प्लग है उससे आपको ये ऑफ नहीं करना पड़ेगा। ये अगर फैन बंद होगा उसके बाद ही आप ये फैन से ये जो प्लग है प्लग से स्विच ऑफ कीजिए जब बंद होगा। तो मैं आ, आ, तो सबका यही प्रॉब्लम होता है, मैं सबके पास मैं ये जानता हूँ, सबके यही प्रॉब्लम होता है। जो आ, मिल्क होता है वो मिल्क क्या होता है, वो मिल्क बर्न हो जाता है। तो आपको क्या करना भाई, अगर ये पतला सस्पेंस है, ये एक स्टील का है, ये अगर इतना पतला थिकनेस सस्पेंस में आप करेंगे तो वो पान आपको हर समय ये चम्मच लेकर देखिए आप, ये ऑफ हो गया है, ऑफ हो गया, फैन भी बंद हो चुका है। अभी मैं इसको स्विच प्लग से बंद कर दूंगा, देखिए बंद हो गया। तो आपको क्या करना पड़ेगा, जब आप मिल्क बॉयल होगा तब आपको 180 में आपको लेकर जाना पड़ेगा, 180 और 120। तो आहिस्ता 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 करके स्टीम देगा, थोड़ा सा स्टीम, थोड़ा सा बंद होगा, थोड़ा सा पावर देगा, थोड़ा सा बम फ्लेम उठेगा बंद होगा, फ्लेम उठेगा बंद होगा, ऐसे करके। और आपको ऐसे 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 करके साइकिलिंग करना पड़ेगा, ऐसे ऐसे करके। तब ये जो मिल्क है, जो दूध है, वो बर्न नहीं होगा। ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है। और देखिए ये गर्म भी नहीं हुआ, ये चलाना सबसे आसान है। और प्रेस्टीज का जो है वो चलाना थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा डिफ़िकल्टी है। ये बटन वन वाला सबसे अच्छा है, प्रेस्टीज से प्रेस्टीज से भी अच्छा है, क्योंकि प्रेस्टीज का पावर बहुत ज़्यादा है। आपको अगर पैसा बचाना है तो मॉर्फी ये 1400 वाट वाला खरीदे। मॉर्फी और बजाज सेम ही है, एक ही फैक्ट्री में बनता है। मॉर्फी से नाम से बाहर आता है और बजाज से के नाम से बाहर आता है, बस यही डिफरेंस है। जो रॉ मटेरियल है सब कुछ, सब इंडक्शन में रॉ मटेरियल इंडियन इंडियन ही होता है। तो ये था इस वीडियो में, मैंने इसका पूरा डिटेल्स मैंने आपको बता दिया, पूरा डिटेल्स इसका। तो मैं आशा रखूँगा, I hope you enjoy this video. Thanks for watching. See you again in the next video with a new product review. Bye bye.